हेलो दोस्तों, आप लोगों का स्वागत है पगला एक्सप्लेन चैनल पे। तो आज हम लोग एक और न्यू manhwa को एक्सप्लेन करेंगे, जिसका नाम है I level up by absorbing everything. तो चलिए जानते हैं इस manhwa की कहानी को बिना किसी देरी के। और ये manhwa प्रिटी गुड होगी क्योंकि इसमें सब कुछ है, सिस्टम है, रिवेंज है, एवरीथिंग, इसीलिए देखने में मजा आएगा, तो जरूर देखना। एपिसोड की शुरुआत में हम लोग हमारे मेन कैरेक्टर और एक बीस्ट को आपस में भिड़ते हुए देखते हैं। मेन कैरेक्टर कहता है कि जब मेरी आंखें खुली तब मैंने इस भयानक बीस्ट को अपनी आंखों के सामने देखा और मेमोरी के मुताबिक इस प्लेनेट को ब्लू स्टार कहते हैं, और अगर तुम्हें पता ना हो तो ब्लू स्टार को ही अर्थ कहते हैं। फिर हमें ब्लू स्टार के 2022 की दुनिया दिखाई जाती है, जहां पे अचानक से स्पेस रिफ्ट खुलती है सारी दुनियाओं के अंदर, जिनके अंदर से निकले थे अनगिनत भयंकर और पावरफुल बीस्ट। और ये बीस्ट इतने ज्यादा भयंकर और ताकतवर थे कि ये पूरी इंसानियत को खत्म करने की कगार पे आ गए थे। और जब ये सभी धुआं धक्कड़ इस पृथ्वी के ऊपर चल रही थी तो उसी टाइम पे कुछ इंसानों ने इसे खोज की। तो कुछ इंसानों ने इस बात की research की कि वो लोग इन बीस्ट्स को मार के इनके अंदर से एक पदार्थ निकलता है जो कि मिस्टीरियस है, और अगर इंसान इसको एब्जॉर्ब कर लेते हैं तब उनके पास एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पावर आ जाती है, जिसकी मदद से ये लोग इन बीस्ट के खिलाफ फाइट कर सकते हैं, जिनको कहा गया था वॉरियर और मार्शल आर्ट प्रैक्टिशनर्स। और इन वॉरियर्स की मदद के साथ इंसानों ने इन खतरनाक बीस्टों को मार गिराया और अपनी जीत को फिर से हासिल कर लिया। मेन कैरेक्टर हमें अपनी लाइफ के बारे में बताता है कि उसकी पिछली जिंदगी में उसने सोचा भी नहीं था कि वो बस मामूली से ज़ॉम्बीज के हाथों मारा जाएगा, लेकिन जब मेन कैरेक्टर की आंख दोबारा खुली तब उसने सोचा भी नहीं था कि वो इस तरह के प्लेनेट के ऊपर फिर से जिंदा होगा जहां पे वॉरियर्स और भयानक बीस्ट हैं। तभी वो बीस्ट अचानक से अपने बड़े से मुंह के साथ हमारे मेन कैरेक्टर के ऊपर हमला करता है। मेन कैरेक्टर अपनी छोटी सी चाकू के साथ उसके अटैक को ब्लॉक कर लेता है, लेकिन परेशानी की बात यह थी कि बीस्ट के पास थंडर एट्रीब्यूट भी था और अगर गलती से भी वो थंडर हमारे मेन कैरेक्टर को छू लेती है तो वो उसकी राख यहीं पे बन जाएगी। लेकिन मेन कैरेक्टर कैसे ना तैसे उस अटैक को डॉज कर लेता है और वो थंडरबोल्ट जाके पीछे कुछ पेड़ों के ऊपर लगता है और वहां पे तगड़ा धमाका होता है। और जब वहां से धुआं हटता है तब हम लोग देखते हैं कि वो बीस्ट काफी सारे पेड़ों के नीचे दब चुका था। मेन कैरेक्टर इसी बात का फायदा उठाता है और ओपनिंग का फायदा करते हुए उस बीस्ट के ऊपर अनगिनत बार अपनी छोटी सी चाकू के साथ कई सारे स्लैश लगाता है, लेकिन इन हमलों का कोई भी असर नहीं था। एक कोई नॉर्मल सा वेपन उस बीस्ट को नहीं मार सकता है और उससे बड़ी बात, इस बॉडी की ओनर के पास कोई भी कल्टीवेशन का टैलेंट नहीं था। और काफी समय तक खुद की शर्मिंदगी में डूबने के बाद उसने एक छोटी सी ब्लेड ली और यहाँ पे हंटिंग के लिए आ गया, जो किसी तरह से खुद की कब्र खुद के हाथों से खोदने जैसा था।
लेकिन तभी वो बीस्ट फिर से खड़ा होता है और मेन कैरेक्टर के ऊपर हमला कर देता है। मेन कैरेक्टर खुद से कहता है कि मैं यहाँ पे नहीं मर सकता हूँ क्योंकि मैंने इस बॉडी के ओनर की बॉडी ली है, तो मैं किसी भी कीमत पे यहाँ पे नहीं मरूंगा और मैं इस बात को पक्का करता हूँ कि ये जिंदा रहे। तभी मेन कैरेक्टर देखता है कि बीस्ट के पेट के ऊपर कोई भी बाल नहीं थे, यानी कि वो एरिया एक खतरनाक पॉइंट हो सकता है जहाँ पे एक ही बार मारने से बीस्ट मारा जा सकता है। इसीलिए मेन कैरेक्टर के पास सिर्फ एक ही मौका था, या तो वो मारेगा या फिर मारा जाएगा। लेकिन अगले ही पल हम लोग देखते हैं कि वहाँ पे एक फीमेल कैरेक्टर आती है जो कि बस एक ही हमले में उस बीस्ट को मार गिराती है। वो फीमेल कैरेक्टर बॉडी ओनर का नाम लेते हुए कहती है, चूमो इस जगह को छोड़ के कहीं और चले जाओ। कि मेन कैरेक्टर इसी नाम को एडॉप्ट करने वाला है, इसलिए हम भी इसे इसी नाम से बुलाएंगे। वो कहता है ये लड़की और बॉडी ओनर के बीच में बचपन की दोस्ती रही है और इन दोनों के बीच में बहुत अच्छा और गहरा बॉन्ड है, यहाँ तक कि इन दोनों की बचपन में ही एंगेजमेंट हो गई थी। और इस लड़की का नाम है चंजीमी। चंजीमी बॉडी ओनर से कहती है कि हम दोनों के पेरेंट्स हंटिंग के दौरान मारे गए हैं और इस दुनिया में सिर्फ हम दोनों ही बचे हैं जो कि एक दूसरे के ऊपर ही भरोसा कर सकते हैं। लेकिन जैसा कि हमें पता है कि बॉडी ओनर के पास कोई भी टैलेंट नहीं था, इसीलिए चंजीमी उसे कहती है कि ऐसा कहा जाता है कि बीस्ट के अंदर कोई ऐसी चीज होती है जिनको खाने से फिजिकल एबिलिटी बढ़ जाती है, लेकिन मैं पहले से ही हंटिंग के लिए कैपेबल हूँ, इसीलिए मैं तुमसे वादा करती हूँ कि मैं कोई ना कोई तरीका जरूर ढूंढूंगी जिससे तुम्हारे टैलेंट को जगाया जा सके। बॉडी ओनर चंजीमी से कहता है कि तुम्हें ये सब दिखावा करने की जरूरत नहीं है और तुम मेरे फियांसे नहीं रही हो। अगर तुम्हारे पेरेंट्स ने मेरे पेरेंट्स को हंटिंग के लिए ना बुलाया होता तो वो शायद जिंदा रहते हैं। वो कहता है कि बॉडी ओनर कभी भी अपने फियांसे के प्यार और केयर को अप्रिसिएट नहीं कर पाया था। कभी-कभी कुछ लोग अपनी जिंदगी में दिए गए आशीर्वाद को भुला देते हैं या फिर वो समझ ही नहीं पाते हैं। हम लोग देखते हैं कि जिमी पहले ही चक्कर खा के लड़खड़ाने लगती है। जिमी बताती है कि वो पहले ही फाइटिंग कर चुकी है, यानी कि वो हंटिंग पहले ही कर चुकी है और उसने बिल्कुल भी आराम नहीं किया और बॉडी ओनर को बचाने के लिए भागते हुए यहाँ पे आ गई। वो जल्दी से जिमिंग को संभालता है, तब उसे पता चलता है कि जिमिंग बुरी तरीके से घायल है, जो कि अपने मिशन के दौरान उसे ये चोटें मिली थी, लेकिन वो फिर भी बॉडी ओनर को बचाने के लिए यहाँ पे भागते हुए आ गई। जिमिंग से पूछता है क्या तुम ठीक हो? जिमी अपने मन में सोचती है कि इसने पहली बार मुझसे बात की, लेकिन जिमी फिर से खड़ी होते हुए कहती है कि जब भी कोई वायलेट लाइटनिंग फिरजिट मरता है तब उसकी पूरी जाति उसका बदला लेने के लिए यहाँ पे आती है, इसीलिए तुम्हें जल्दी से इस जगह को छोड़ के चले जाना चाहिए। जिसके बाद उन दोनों को वहाँ पे बहुत सारी आवाजें सुनाई देने लगती हैं और हम लोग देखते हैं कि वहाँ पे बहुत सारे लाइटनिंग बीस्ट आ गए थे जो कि एक साथ जिमी के ऊपर हमला कर देते हैं, लेकिन जिमी फिर भी वहाँ पे खड़ी रहती है और अपनी पूरी ताकत लगा के उन बीस्ट के ऊपर हमला करती है, जिससे वहाँ पे एक तगड़ा धमाका होता है। और जब वहाँ से धुआं हटता है तब हम लोग देखते हैं कि तीन चार बीस्ट पीछे जाके पेड़ से टकरा के नीचे गिर जाते हैं और इधर जिमी चुमो के ऊपर जाके नीचे गिर जाती है। चुमो देखता है कि जिमी पहले ही बेहोश हो गई है, लेकिन जब वो सामने देखता है तब उसके सामने बहुत सारे लाइटनिंग बीस्ट अभी भी खड़े थे जो उसे गुस्से से घूरते हुए देख रहे थे।
चूमो अपने मन में सोचता है कि जिमी की स्ट्रेंथ खत्म हो चुकी है, अब वो यहाँ पे दोबारा उठेगी नहीं, लेकिन अभी की जो उसकी फिजिकल स्ट्रेंथ है उसके मुकाबले में भी उसका इन बीस्ट के सामने में कोई भी मुकाबला नहीं है। लेकिन मेरी फिजिकल कंडीशन के मुताबिक मेरे पास तो उससे भी ज़्यादा कम चांसेस हैं। क्या मैं अपने साथ दूसरे लोगों को भी इस मौत के अंदर घसीटने वाला हूँ? क्या मैं वही गलती फिर से दोहराने वाला हूँ जो मैंने अपनी पिछली ज़िंदगी में की थी? चूमो इस बात से काफ़ी घबरा जाता है और वो कहता है कि नहीं, मैं यहाँ पे नहीं मर सकता हूँ, बिल्कुल भी नहीं। और तभी चूमो का हाथ एक मरे हुए बीस्ट की बॉडी के ऊपर पड़ जाता है, जिसके बाद चूमो की बॉडी के अंदर से लाइट बाहर निकलने लगती है और चूमो का Hording system एक्टिवेट हो जाता है। चूमो सोचता है होर्डिंग, इसका मतलब तो एब्जॉर्ब करना होता है इस लाइटनिंग बीस्ट को। जिसके बाद चुमो देखता है कि अभी भी वो बीस्ट उसे घूरते हुए देख रहे थे, जिसके बाद वो सभी बीस्ट एक साथ चुमो के ऊपर हमला कर देते हैं। चुमो अपने मन में सोचता है कि अभी मैं इस स्थिति में नहीं हूँ कि मैं सोचूं, इसीलिए जल्दी से इसे एब्जॉर्ब ही कर लेते हैं। जिसके बाद चुमो यस के बटन को दबा देता है। चुमो जैसे ही यस के बटन को दबाता है तो उसके अंदर काफी ज्यादा दर्द होने लगता है और उसकी बॉडी से लाइटनिंग बाहर निकलने लगती है। जिसके बाद वहां पे एक तगड़ा धमाका होता है और हम लोग देखते हैं कि बहुत सारे लाइटनिंग बीस्ट आम की तरह आसमान से नीचे गिरने लगते हैं। चुमो को भी महसूस होता है कि उसे लाइटनिंग बीस्ट की बॉडी से कल्टीवेशन का टैलेंट मिल गया है। जिसके बाद बहुत सारे बीस्ट एक साथ चुमो के ऊपर हमला करते हैं, लेकिन इस बार चुमो आगे से उसी छोटी ब्लेड के साथ उन सभी बीस्ट की धज्जियां उड़ा देता है और उनके टुकड़े टुकड़े कर देता है। चुमो कहता है कि वो दर्द जो अभी था वो गायब हो गया है और मुझे ऐसा महसूस हो रहा है कि मेरी बॉडी के अंदर ताकत इकट्ठा हो रही है। ऐसा लगता है कि मेरी फुर्ती पहले से बढ़ गई है और इनके हमले भी पहले से धीरे हो गए हैं और इनको काटना पहले की तरह मुश्किल नहीं रहा है, लेकिन मुझे मुझे इनके किसी भी कीमत पे इन्हें काटना होगा। मुझे किसी भी कीमत पे जिमी की रक्षा करनी होगी। जिसके बाद चुमो आगे बढ़ता है और उन सभी बीस्ट के टुकड़े टुकड़े कर डालता है। जिसके बाद चुमो अपनी बॉडी से लाइटनिंग को रिलीज करते हुए आगे बढ़ता है और उसके रास्ते में जितने भी बीस्ट आते हैं चुमो उन सभी को चीर फाड़ डालता है। फिर जब चुमो पीछे मुड़ के देखता है तब वो पाता है कि उसने एक ही बार में कई सारे बीस्ट को मार डाला है। चुमो कहता है मुझे नहीं पता है कि ये ताकत कहाँ से आ रही है, लेकिन इस ताकत के साथ मैं वो सब कुछ कर सकता हूँ जो मैं नहीं कर सकता था। जिसके बाद चुमो के सामने उसके सिस्टम की विंडो आती है, जिसके ऊपर उसका एट्रीब्यूट जो कि लाइटनिंग था और उसके स्ट्रेंथ पॉइंट, और इस manhua के अंदर ताकत को पॉइंट से मापा जाता है, जितने ज्यादा पॉइंट उतनी ज्यादा ताकत। चुमो अपने पॉइंट्स को देखने के बाद कहता है कि इस ताकत के साथ मैं बड़ी आसानी के साथ मिड लेवल के मार्शल डिसाइपल स्टेज तक पहुंच सकता हूं और इस लाइटनिंग एट्रीब्यूट के साथ जो कि काफी कमाल की है, क्योंकि इससे ताकत, स्पीड वो सब कुछ बढ़ जाता है और ये कमाल की पावरफुल स्किल होगी।
जिसके बाद हम लोग चुमो को देखते हैं, जो कि पता करता है कि उसकी ताकत अभी ज्यादा बढ़ गई है। तभी सिस्टम चुमो को बताता है कि उसे एक नया टारगेट मिला है और वो बीस्ट की डेड बॉडी के साथ उसे और भी ज्यादा एब्जॉर्ब कर सकता है, जिसके लिए चुमो इजाजत दे देता है। जिसके बाद हम लोग देखते हैं कि सिस्टम बीस्ट की डेड बॉडी से उसके ब्लड एसेंस को एब्जॉर्ब कर लेता है। चुमो बताता है कि ये ब्लड एसेंस उस बीस्ट के दिल के बराबर है, जिससे बॉडी रिफाइनिंग की स्पीड बढ़ जाती है, लेकिन ये काफी लो लेवल का है। लेकिन इसके बावजूद चुमो की अभी के स्टेट के मुकाबले में ये काफी फायदेमंद है। जिसके बाद चुमो जब अगली बॉडी को एब्जॉर्ब करने के लिए जाता है, तब सिस्टम इसके लिए मना कर देता है और उससे कहता है कि टारगेट पहले ही खत्म हो चुका है और अगली बार एब्जॉर्ब करने के लिए तुम्हें कम से कम एक महीने तक इंतजार करना पड़ेगा। जिससे चुमो समझ जाता है कि उसे अगली बार कम से कम ताकतवर टारगेट को ढूंढना पड़ेगा, नहीं तो उसे फिर से एक महीने तक इंतजार करना होगा अगले टारगेट को एब्जॉर्ब करने के लिए। फिर चुमो जीवी के पास आता है। हाँ गाइस, इसका नाम जीवी है, मुझे गाली मत दो, वेबसाइट वालों को दो। चुमो जीवी को उठाता है और उसे घर ले जाने लगता है और कहता है कि भले ही मैं इन बीस्ट को एब्जॉर्ब नहीं कर सकता हूँ, लेकिन इनका मीट कुछ कम नहीं है, उसे आसानी के साथ खाया जा सकता है, इसीलिए मैं इन सभी को अपने साथ लेके जाऊंगा। फिर हम लोग जीवी को चुमो के घर पे देखते हैं, जहाँ पे वो सपने में देख रही थी कि वो चुमो को बचाने में नाकामयाब हो गई है और चुमो वहीं पे मारा गया है। जीवी इस सपने को देखते हुए चिल्ला के उठ जाती है और वो साथ ही साथ चुमो का नाम भी लेती है। लेकिन जब जीवी अपने सामने देखती है तब चुमो सही सलामत खड़ा था और वो जीवी से कहता है कि खाना तैयार हो गया है, आ जाओ खाना खा लो। जीवी उसे पूछती है क्या तुम ही मुझे यहाँ पे लेके आए हो? चुमो उसे कहता है कि और कौन लेके आएगा, जल्दी से आओ खाना खा लो, नहीं तो ठंडा हो जाएगा। और जीवी चुमो के इस तरह से खाना बनाने की वजह से काफी हैरान हो गई थी और साथ ही में शर्मा भी रही थी। तुम्हें कहानी से पता लग गया होगा। लेकिन वो दोनों आपस में बिल्कुल भी बात नहीं कर रहे थे। चुमो अपने मन में सोचता है कि ये चीजें ऑकवर्ड होती जा रही हैं, शायद मुझे कुछ तो कहना चाहिए। चुमो कहता है कल का दिन काफी खतरनाक था, ये तो कहो कि वहाँ पे धमाका हो गया, नहीं तो हम लोग वहीं पे मारे जाते हैं। लेकिन जीवी आगे से कोई भी जवाब नहीं देती है और चुपचाप खाना खाती रहती है, जिससे चुमो को अनकंफर्टेबल फील होने लगता है और वो वहां से जाते हुए कहता है कि मैंने खाना खा लिया है और याद से प्लेट्स को बाद में धो देना। चुमो के जाने के बाद जीवी अपने मन में सोचती है कि ये बिल्कुल सपने की तरह है, उसने पहली बार मेरे लिए खाना बनाया और मुझसे बातें की, और अगर ये सच में किसी सपना है तो मैं इसमें दोबारा नहीं जागना चाहती हूँ। लेकिन चुमो अपने कमरे में अंदर आने के बाद गहरी सांस लेता है और कहता है जीवी और ओनर के बीच का रिलेशनशिप इस हद तक जम गया है कि दोनों में से किसी को नहीं पता है कि एक दूसरे को कैसे ट्रीट करना है, इसीलिए हम दोनों इतनी जल्दी एक साथ नहीं हो सकते हैं। इसीलिए मुझे अपना सारा फोकस जिंदा रखने पे लगाना चाहिए। मैं खुद के अलावा किसी और के ऊपर भरोसा नहीं कर सकता हूँ और सबसे ज़रूरी मुझे सबसे पहले अपनी ताकत को पहले बढ़ाना होगा। जिसके बाद चुमो बीस्ट की बॉडी के अंदर से जो ब्लड एसेंस निकाला था उसको अपनी बॉडी के साथ फ्यूज करके एब्जॉर्ब करने की कोशिश करता है। यहाँ तक कि दर्द की वजह से उसकी नसें भी बाहर आ जाती हैं, लेकिन कुछ समय बाद वो दर्द कंट्रोल में आ जाता है। चुमो कहता है, मैंने कभी सोचा भी नहीं था ये ब्लड एसेंस इतना ज्यादा दर्द देगा, अगली बार इसे रिफाइन करने से पहले मुझे इसकी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। फिर हम लोग पूरे आधे महीने बाद ट्रेनिंग रूम को देखते हैं, जहाँ पे चुमो ने एक फ्लावर वॉश को रखा था और उसके पीछे काफी सारा सामान था। फिर चुमो कमरे के अंदर एंटर होता है और फोकस करके सामने की तरफ एक पंच मारता है, जिससे उस वास के पीछे जितना भी सामान था वो सभी डिस्ट्रॉय हो जाता है। लेकिन वास को कुछ भी नहीं होता है, लेकिन उस फूल से एक पंखुड़ी टूट जाती है, जिससे चुमो समझ जाता है कि उसके अटैक में पावर तो काफी ज्यादा है, लेकिन उसे अभी भी काफी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी अपनी पावर को कंट्रोल करने के लिए। और इतने टाइम में चुमो के अंदर जो ब्लड एसेंस था वो पूरी तरीके से एब्जॉर्ब हो गया था, इसीलिए चुमो सिस्टम से पूछता है कि मैं कितना ताकतवर हो गया हूँ। तभी चुमो के सामने सिस्टम की विंडो आती है, जिसके ऊपर उसके पॉइंट चार हजार थे। चुमो कहता है कि इतने पॉइंट इस आधे महीने में बुरे भी नहीं हैं और अभी तक जितने भी मेरिडियंस हैं वो मेरी पूरी बॉडी में सही तरीके से फैल गए हैं, बल्कि चार सौ पॉइंट को तो ब्लड एसेंस ने अकेले ही बढ़ाया था और आधे महीने की ट्रेनिंग जी बिल्कुल भी बेकार नहीं गई है। लेकिन अभी समय आराम करने का नहीं है। यहाँ पे ऐसे बहुत से टैलेंट्स हैं जिनकी ग्रोथ का अनुमान लगाना वो भी नामुमकिन है, लेकिन अगर कहीं से मुझे ब्लड एसेंस की सप्लाई मिल जाती तो मैं आधे साल के अंदर ही मार्शल रियलम के अंदर जा सकता था। फिर हम लोग जीवी को देखते हैं जो कि अपने ट्रेनिंग रूम में प्रैक्टिस कर रही थी, और जब जीवी अपने पॉइंट्स को देखती है तब उसके पॉइंट्स आठ हजार के ऊपर से थे। लेकिन जीवी कहती है कि इतना काफी नहीं है, अभी भी आधा महीना बचा है अकेडमी के हंटिंग कॉन्टेस्ट को होने में, जहां पे मुझे कम से कम दो सर वाले पाइथन का शिकार करना पड़ेगा, जिसका ग्रेड सेकंड ग्रेड होता है। लेकिन उसको शिकार करने के लिए भी मुझे मार्शल रियलम के अंदर जाना पड़ेगा, और ऐसा कहा जाता है कि मार्शल रियलम के अंदर जाने के लिए तुम्हारे पास कम से कम दस हजार पॉइंट होने चाहिए। लेकिन जीवी अभी भी उस चीज से काफी दूर है। जिसके बाद जीवी उस सपने के बारे में सोचती है जहाँ पे चूमो मारा गया था, लेकिन जीवी उन सभी को बातों को भुला के फिर से प्रैक्टिस करना शुरू करती है। दरअसल जीवी दो सर वाले पाइथन का दिल लेके आना चाहती है ताकि वो चूमो को दे सके, जिससे कि वो फिर से कल्टीवेशन करना शुरू कर सके। ऐसा कहा जाता है कि पाइथन की बॉडी के अंदर जो दिल होता है उसके अंदर कुछ ऐसे तत्व होते हैं जिससे फिजिकल बॉडी काफी ज्यादा ताकतवर हो जाती है। फिर हम लोग चूमो को एक मार्केट के अंदर देखते हैं जहाँ पे आसपास काफी सारे बीस्ट की डेड बॉडीज थी, इसीलिए सिस्टम उसे बार बार पूछ रहा था कि वो किसे एब्जॉर्ब करना चाहता है। लेकिन चूमो अपने मन के अंदर सोचता है कि अगर मुझे किसी बीस्ट की बॉडी को एब्जॉर्ब करना है तो मुझे कम से कम सेकंड ग्रेड को करना होगा, नहीं तो अगली बार एब्जॉर्ब करने के लिए मुझे आधे महीने तक इंतजार करना होगा। लेकिन तभी चूमो की मुलाकात एक लड़कों के ग्रुप से हो जाती है, और जैसा कि तुम्हें मानवों में पता होगा कि तुम कमजोर हो और तुम्हारे पास लड़की भी है तो कोई ना कोई तुम्हारी लड़की के पीछे जरूर होगा, तो इनका भी हाल वही है। तो उस ग्रुप के अंदर से एक लड़का बाहर निकलता है जिसका नाम जाओकी है, और वो चुमो से कहता है कि तुम्हारे जैसा जिसके पास कोई टैलेंट ही नहीं है वो यहाँ पे क्या कर रहा है। बाकी सारे लड़के चुमो के ऊपर हंसते हुए कहते हैं कि ब्रदर की की स्ट्रेंथ पहले ही मिड लेवल के मार्शल डिसाइपल तक पहुंच गई है, और अगर अभी तक जीवी तुम्हें प्रोटेक्ट ना कर रही होती तो तुम इस अकादमी के अंदर होते ही नहीं। और अगर तुम्हारे अंदर जरा सी भी शर्म बची हुई है तो जीवी को यहीं पे छोड़ के चले जाओ। ब्रदर की और जीवी दोनों मेड फॉर ईच अदर हैं। जाओकी चुमो से कहता है कि अगर तुम यहाँ पे बीस्ट मटेरियल के लिए आए हो तो फिर इसका मतलब यह है कि तुम्हारे अंदर अभी भी हिम्मत बची हुई है अकेडमी की हंटिंग पे जाने के लिए, इसीलिए हमारी मुलाकात वहीं पे होगी और तब मैं तुम्हें अच्छे से धीक लूंगा। और वहीं पे जीवी मेरे नीचे होगी और वो चिल्ला रही होगी। चुमो उसे घूरते हुए कहता है, क्या तुम्हें मौत का सामना इतनी जल्दी करना है? जाओकी वहां से जाते हुए कहता है, जरा इसकी आंखों में तो देखो, ये एक लड़की के पीछे छुपता है लेकिन तब भी इसके अंदर इतनी शर्म है कि ये गुस्सा हो सकता है। वो सभी लड़के उसे कहते हैं कि इसे छोड़ दो, ये तो बेवकूफ है। जाओकी वहां से जाते हुए कहता है कि अगर तुम्हारे अंदर जरा से भी हिम्मत हो तो फिर अकेडमी के कॉन्टेस्ट के अंदर हिस्सा लेके देख लेना। जिससे चुमो समझ जाता है कि जाओकी उसकी कह के लेने वाला है, यानी कि मारने वाला है। इसीलिए चुमो को पहले हमला करना होगा और उसके लिए उसे कम से कम सेकंड ग्रेड की नहीं बल्कि थर्ड ग्रेड की बीस्ट की बॉडी चाहिए होगी, नहीं तो चुमो कभी भी जाओकी का सामना नहीं कर पाएगा। लेकिन मार्केट के अंदर लो लेवल के बीस्ट थे, इसीलिए चुमो का काम यहाँ पे नहीं बन सकता है। लेकिन तभी उसे लोगों से पता चलता है कि विंड चेसर नाम के एक ग्रुप ने एक ताकतवर थर्ड ग्रेड के बीस्ट को मार गिराया है, जो कि इसी मार्केट से उसकी डेड बॉडी को लेके जा रहे हैं। हमें पता चलता है कि वो बीस्ट एक अर्थ ड्रैगन था जिसको मारने के लिए विंड चेसर ग्रुप को काफी ज्यादा लोगों की बलि देनी पड़ी थी। चुमो अपने मन में सोचता है कि ये लोग कितने ज्यादा ताकतवर हैं, बल्कि इनका प्रेशर तो मुझे इतनी दूर से भी महसूस हो रहा है। विंड चेसर के लोग शहर के अंदर जितने भी लोग थे उनसे कहते हैं कि हम लोगों ने थर्ड ग्रेड के बीस्ट को मार गिराया है और हमारे लीडर वो पहले ही मिडल मार्शल आर्टिस्ट के स्टेज पे हैं, इसीलिए हम कुछ लोगों को ढूंढ रहे हैं जो हमें ज्वाइन कर सकें। भले ही वो लोग लो हो और उनका स्टेटस कम हो, लेकिन हमें उनकी जरूरत होगी। तभी कुछ लोग उसे पूछते हैं, ये पहली बार मैं इसे देख रहा हूँ, क्या मैं इसे छू के देख सकता हूँ? और वो लोग उसे बिना किसी दिक्कत के इजाजत दे देते हैं। चुमो भी जल्दी से आगे बढ़ता है तो सिस्टम उसे डिटेक्ट कर लेता है और चुमो जल्दी से आगे बढ़ता है और उस बीस्ट को छू के उसके ब्लड एसेंस को चुरा लेता है। सिस्टम चुमो से पूछता है क्या फ्यूज करना शुरू किया जाए। चुमो उसके लिए परमिशन दे देता है। फिर हम लोग चुमो को उसके घर पे देखते हैं जो कि ब्लड एसेंस को देखते हुए कहता है, ये थर्ड ग्रेड का ब्लड एसेंस है, इसीलिए ये मुझे निराश नहीं करेगा। जिसके बाद चुमो उसको अपनी बॉडी के साथ फ्यूज करना शुरू करता है, लेकिन इस बार चुमो को पहले से भी ज्यादा और ज्यादा दर्द होता है, यहाँ तक कि उसकी जो हड्डियां थी वो भी टूटने लगती हैं। लेकिन कुछ समय बाद उसे अपने दिल के अंदर गर्मी महसूस होने लगती है और जो हड्डियां और मेरिडियंस अभी तक टूटी थी वो फिर से बनना शुरू हो जाती हैं। उनमें से हर एक हड्डी जो टूटी थी वो फिर से बनना शुरू हो जाती है और चुमो को महसूस होता है कि उनके अंदर ताकत भी फिर से भर रही है। चुमो की बॉडी की हड्डियां टूटती रहीं और बनती रहीं और ये प्रोसेस तब तक चलती रही जब तक कि उसकी बॉडी सही तरीके से ट्रांसफॉर्म नहीं हो गई। फिर जब फ्यूजन खत्म होता है तब चुमो को महसूस होता है कि उसकी स्पीड पहले से ज्यादा बढ़ गई है और चुमो को उसका बॉडी वेट महसूस ही नहीं हो रहा था। फिर जब चुमो सामने की तरफ एक डमी के ऊपर पंच मारता है तब उस डमी के चीथड़े उड़ जाते हैं।
चुमो खुश होकर कहता है कि ये कल्टीवेशन इतनी बुरी भी नहीं थी, आधे महीने प्रैक्टिस करने के बाद मैं अपनी कल्टीवेशन को और भी ज्यादा बढ़ा सकता हूँ। फिर चुमो के सामने उसके सिस्टम की विंडो आती है जिसके ऊपर उसके स्ट्रेंथ पॉइंट पूरे पाँच हजार थे। चुमो कहता है कि ये इतना बुरा भी नहीं है और अगर मैं एक महीने तक अच्छे से प्रैक्टिस करता हूँ तो मुझे पूरा विश्वास है कि मैं एक महीने के अंदर आसानी के साथ मिड लेवल के मार्शल डिसाइपल बन सकता हूँ, वो भी बिना किसी दिक्कत के, और फिर मैं बिना किसी दिक्कत के हंटिंग कॉम्पिटिशन में जा सकता हूँ। जाओ कि तुम मुझे मारना चाहते हो, लेकिन चलो देखते हैं कि कौन पहले किसे मारता है। फिर हम लोगों को लुयंग फर्स्ट एकेडमी के बारे में बताया जाता है और ये मार्शल आर्ट्स के मामले में सबसे अच्छी एकेडमी और सबसे ताकतवर एकेडमी है क्योंकि इनके पास काफी ज्यादा अच्छी सुविधा होती है। स्टूडेंट जिनके पास एक्सीलेंट टैलेंट होता है वो यहाँ पे आते हैं और परफॉर्म करते हैं और जो भी स्टूडेंट यहाँ पे सिलेक्ट होते हैं वो यहाँ पे हाई स्कूल तक प्रैक्टिस कर सकते हैं। लेकिन जो भी फिजिकल और एट्रीब्यूट के मामले में फेल हो जाते हैं उन्हें छोटी मोटी एकेडमी के अंदर भेज दिया जाता है जिनके पास कोई भी अच्छी सुविधा नहीं है। लुयंग एकेडमी आमतौर पे ट्रायल हंटिंग्स करवाती रहती है। स्टूडेंट उनमें हिस्सा लेते हैं और उनकी परफॉर्मेंस के मुताबिक उन्हें रिवॉर्ड दिया जाता है और आज के दिन यहाँ पे कॉन्टेस्ट होने वाला है। फिर हम लोग जाओकी को देखते हैं जो अपने लड़कों के साथ वहाँ पे बैठ के बातें कर रहा था। तभी वो सभी लोग देखते हैं कि चुमो एकेडमी के अंदर आ रहा था और सभी लोग उसके बारे में बातें करने लगते हैं कि ये यहाँ पे आ ही क्यों रहा है, जबकि इसके पास कल्टीवेशन का कोई टैलेंट ही नहीं है। चेनजे भी एक इलाइट क्लास के अंदर है जो कि इसे प्रोटेक्ट कर रही है। इसके पास कितनी अच्छी fiancée है, लेकिन किसी के भरोसे होना ये भी एक स्किल है, इसीलिए मुझे इससे जलन हो रही है। चुमो ये सभी बातें सुनते हुए बस इग्नोर कर रहा था और आगे बढ़ता जा रहा था। जाओगी चुमो से कहता है कि तुम आ गए, लेकिन ये कितना बेकार है, मैं जीवी को अपने साथ होते हुए देख भी नहीं सकता हूँ। दोस्तों मैं कहना तो नहीं चाहता, लेकिन ये इतनी बुरी मौत मरेगा कि इसकी बॉडी भी नहीं बचेगी। लेकिन तभी वहाँ पे एक लड़का आता है जो कि जाओकी को बताता है कि टीचर्स ट्रायल के लिए आ गए हैं। जाओकी वहाँ से जाते हुए कहता है कि तुम इस बार लकी थे, लेकिन क्या तुम्हें सच में लगता है कि तुम ट्रायल से जिंदा वापस आ पाओगे? तभी वहाँ पे टीचर्स आते हैं जो कि स्टूडेंट से कहते हैं कि चुपचाप एक जगह इकट्ठा खड़े हो जाओ और लाइन में लग जाओ और बिना किसी धक्का मुक्के के बस के अंदर बैठ जाओ, हम लोग ट्रायल के लिए जाने वाले हैं। फिर हम लोग देखते हैं कि जब वो लोग ट्रायल के लिए जा रहे थे तब टीचर्स उन्हें बताते हैं कि हम लोग बेस के बाहर जा रहे हैं जहाँ पे फ्यूरियस बीस्ट होंगे और हम लोग उनका सामना करेंगे। स्टूडेंट आपस में बात करते हुए कहते हैं कि बेस के बाहर तो सिर्फ वॉरियर्स जाते हैं और उनके भी जिंदा वापस लौटने की कोई भी गारंटी नहीं होती है, लेकिन हम लोग तो फिर भी स्टूडेंट हैं जो कि अपनी मार्शल स्टेज भी, भी नहीं है, क्या ये बिल्कुल मौत के मुंह में जाने जैसा नहीं है? टीचर उनसे कहते हैं कि चिंता ना करो, हम लोग सिटी के नॉर्थ पार्ट में जा रहे हैं जहाँ पे सिर्फ एक ही थर्ड लेवल का बीस्ट था, द अर्थ ड्रैगन, जो कि पहले ही विंड चेसिंग के द्वारा मारा जा चुका है। जिसके बाद हम लोगों ने दस से भी ज्यादा वहाँ पे टीम्स को तैयार किया और पूरे एरिया के अंदर हंटिंग शुरू कर दी।
और वहाँ पे जितने भी हाई लेवल के बीस्ट थे उनको पहले ही मार गिराया है, इसीलिए वो एरिया बिल्कुल सेफ है और तुम लोग आराम से वहाँ पे हंटिंग कर सकते हो। इसीलिए अब उस एरिया में सिर्फ फर्स्ट लेवल के ही बीस्ट बचे हुए हैं, जो कि एकेडमी के हंटिंग कंपटीशन के लिए बिल्कुल बढ़िया जगह है। टीचर लिन और मैं दोनों ही तुम्हारे साथ रहेंगे और तुम्हारे ऊपर नजर रखेंगे, लेकिन अगर तुम्हें अभी भी डर लग रहा है तो चुपचाप बस से वापस उतर जाओ और नीचे चले जाओ। टीचर उनसे कहते हैं कि अब मैं तुम्हें यहाँ के रूल्स के बारे में बताता हूँ। ये एक नेशनल हंटिंग ट्रायल है, इसीलिए हम लोग बेसिंग पॉइंट का इस्तेमाल करेंगे तुम लोगों की स्ट्रेंथ को नापने के लिए और तुम लोगों ने कितने ज़ॉम्बीज और बीस्ट्स को मारा है। रिवॉर्ड सिर्फ टॉप थ्री को ही मिलेगा और जो लोग उसके नीचे होंगे उन्हें कोई भी रिवॉर्ड नहीं मिलेगा। टॉप थ्री पे आने वाले को एक बॉटल फ्यूरियस ब्लड बीस्ट का मिलेगा, जो सेकंड प्लेस पे आएगा उसे दो बॉटल मिलेंगी और जो कोई भी फर्स्ट प्लेस पे आएगा उसे तीन बॉटल सेकंड लेवल की बीस्ट की खून का मिलेगा और अकेडमी की तरफ से एक मार्शल टेक्निक, जिससे वो सभी स्टूडेंट काफी हैरान हो जाते हैं क्योंकि ये रिवॉर्ड्स कुछ कम नहीं थे। एक लड़का कहता है कि मुझे पूरा यकीन है कि फर्स्ट प्लेस जाओकी को ही मिलेगा और किसी को नहीं। दूसरा टीचर उन बच्चों को कम्युनिकेशन टोकन देते हुए कहता है कि ये कम्युनिकेशन टोकन है, अगर तुम्हारा सामना किसी भी खतरनाक चीज से होता है तो जल्दी से इसे भेज देना, हम लोग तुरंत तुम्हें वहां पे बचाने के लिए आ जाएंगे। लेकिन ये मत सोचना कि तुम उसका इस्तेमाल बड़ी आसानी के साथ कर सकोगे, वहां पे बहुत सारे खतरे होंगे, इसीलिए चौकन्ने रहना। हंटिंग ट्रायल पांच दिनों तक चलेगा और अगर सिर्फ तुम जिंदा वापस आ जाते हो तो तुम पास हो जाओगे। जाओकी कहता है कि मुझे वो टेक्निक चाहिए। एक लड़का उसे कहता है कि चलो साथ में करते हैं, लेकिन जाओकी उसे कहता है कि दफा हो जाओ। चुमो अपने मन में सोचता है कि ये जरूर मुझे मारना चाहता है ताकि ये जीवी को ले सके। इसके पास जाओकी फैमिली का सपोर्ट भी है, ये काफी बड़ा खतरा है। जाओकी फैमिली काफी बड़ी फैमिली है जिनके पास काफी ज्यादा रिसोर्स और पावर है, इसीलिए चुमो अपने मन में सोचता है कि इसे कतई मरना पड़ेगा, जिसके लिए मुझे सबसे पहले पॉइंट्स को इकट्ठा करना पड़ेगा और जाओकी जरूर अंदर गहराई में जरूर जाएगा और फिर मैं उसे वहीं पे मार दूंगा। इसके बाद जितनी भी बसेस थी वो सभी जंगल के अंदर आ जाती हैं। टीचर कहते हैं शुरू करो और सभी भागते हुए जंगल के अंदर चले जाते हैं। दोनों टीचर आपस में बातें करते हुए कहते हैं कि इस बार काफी सारे अच्छे बच्चे आए हैं जिनके पास कमाल का टैलेंट है, लेकिन जाओकी के पास जाओ फैमिली का सपोर्ट है और रिसोर्स है और सारे स्टूडेंट में से किसी के पास भी उसके जितना लेवल नहीं है। तभी चुमो बस के ऊपर से बिल्कुल आराम से उतरता है। टीचर उसे कहते हैं चुमो क्या तुम सच में अंदर जाना चाहते हो? यहाँ तक कि ऑर्डिनरी पीपल के भी इस जंगल के अंदर बच के निकलने का सिर्फ वन परसेंट चांस है। दूसरा टीचर कहता है और वैसे भी ऑर्डिनरी के पास कोई भी चीजें नहीं है और मुझे लगता है कि एक परसेंट चांस भी सिर्फ ना के बराबर होगा, क्या तुम सच में अंदर जाना चाहते हो? चुमो उन दोनों से मुस्कुराते हुए कहता है शुक्रिया, लेकिन मेरे पास एक परसेंट चांस तो है, शायद मैं पास हो जाऊं। एक टीचर कहता है कि ये कुछ बदला बदला सा लग रहा है। दूसरा टीचर कहता है कि ये ट्रायल सच में मजेदार होने वाला है। फिर हम लोग चुमो को जंगल के अंदर देखते हैं जहाँ पे चुमो कहता है कि स्पिरिचुअल एनर्जी इंसानों को सिर्फ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पावर और टैलेंट ही नहीं देता है, बल्कि बीस्ट की तरह और पेड़ों की तरह एक म्यूटेशन भी देता है। लेकिन इसके अलावा खतरे के साथ ही मौके आते हैं। दूसरी टीम जैसे कि चेसिंग विंग, वो सभी अपने रिसोर्स के ऊपर भरोसा करते हैं और जंगल के अंदर जाके हंटिंग करते हैं और इसे रिसोर्स को इकट्ठा करते हैं। और जब तक मेरा सामना चौकी के साथ नहीं होता है तब तक मुझे बीस्ट्स को मार के उनके ब्लड एसेंस को एब्जॉर्ब करना चाहिए और अपनी फिजिकल कॉम्बैट एबिलिटी को रिफाइन करते रहना चाहिए। चुमो ये सब कुछ सोच ही रहा था कि तभी उसके ऊपर एक फर्स्ट लेवल का हाउंड अटैक कर देता है, लेकिन कोई फायदा नहीं था। चुमो जल्दी से उसके पीछे जाता है और एक ही झटके में उसे मार गिराता है। चुमो उसे मारने के बाद कहता है कि इसे एब्जॉर्ब करने के बाद मेरी थंडरबोल्ट की एबिलिटी और भी ज्यादा बढ़ जाएगी, लेकिन एक छोटा सा हाउंड मेरे सामने कुछ भी नहीं है। इसके बाद चुमो एक छोटी सी बॉटल निकालता है और उसके अंदर उस हाउंड का ब्लड इकट्ठा कर लेता है, क्योंकि चुमो किसी भी तरह से एक छोटे से बीस्ट के ऊपर अपने सिस्टम का Hording इस्तेमाल नहीं करेगा। इसलिए चुमो फैसला करता है कि जब तक उसे कोई बड़ा सा बीस्ट नहीं मिलता है तब तक वो अकेडमी के मेथड का ही इस्तेमाल करेगा, यानी खून और बॉडीज को इकट्ठा करेगा और उन्हें एब्जॉर्ब कर लेगा। तभी हम लोग चुमो के पीछे कई सारे बीस्ट को देखते हैं और वो सभी बीस्ट एक साथ चुमो के ऊपर हमला करते हैं, लेकिन चुमो पीछे घूम के कहता है कि बिल्कुल सही समय पे आए हो, जरा मुझे अपनी पावर का इस्तेमाल तो करने दो। जिसके बाद चुमो अपनी लाइटनिंग और अपनी चाकू का इस्तेमाल करके उन सभी बीस्ट को काट के रख देता है। चुमो को कुछ दिनों के बाद देखते हैं और अभी तक जितने भी वन लेवल के बीस्ट थे चुमो ने उन सभी को खत्म कर दिया था और काफी ज्यादा रिसोर्स को इकट्ठा कर लिया था। चुमो कहता है कि यहाँ पे जितने भी वन लेवल के बीस्ट थे उन सभी को तो मैंने खत्म कर दिया है, लेकिन ये काफी बेकार है कि यहाँ पे सिर्फ फर्स्ट लेवल के ही बीस्ट हैं। इसके बाद चुमो आगे बढ़ता है और जो भी ब्लड उसने इकट्ठा किया था उन्हें एब्जॉर्ब करने लगता है। ब्लड की तारीफ करते हुए कहता है कि ये बीस्ट का ब्लड भी कमाल की चीज है, इसको डायरेक्ट पीने के बाद मेरी स्ट्रेंथ 100 किलोग्राम तक बढ़ जाती है, जो कि लमसम 100 पॉइंट होंगे। दुख की बात यह है कि मैं तीन दिन में सिर्फ इसे एक ही बार इस्तेमाल कर सकता हूँ, अगर मैं इसे लगातार इस्तेमाल करता फिर तो कमाल ही हो जाता। लेकिन तभी चुमो को किसी के चिल्लाने की आवाज सुनाई देती है और जब चुमो पीछे पलट के देखता है तब उसका एक क्लासमेट भागते हुए आ रहा था, जो कि चुमो को बताता है कि उसके पीछे एक रैंपिंग जायंट बियर्ड लगा हुआ है। तभी वहां पे पेड़ों को तोड़ते हुए एक जायंट बीस्ट आ जाता है। चुमो अपने मन में सोचता है कि एकेडमी ने ऐसा बताया है कि जहां कहीं भी रैंपिंग जायंट बीस्ट दिखाई देता है तो फिर इसका मतलब ये होता है कि आस ही पास कहीं भी बी का छत्ता होता है और बेशक ये भी स्पिरिट बीट्स थी। और ऐसा माना जाता है स्पिरिट बी के छत्ते का शहद पीने से बीस्ट के ब्लड का डाइजेशन जल्दी होता है। बेसिकली चुमो ने जो भी बीस्ट का ब्लड पिया है वो जल्दी एब्जॉर्ब होगा बस। और चुमो के लिए इससे अच्छी बात और क्या हो सकती है। वो बंदा जो अभी जायंट बीस्ट के साथ फाइट कर रहा था वो चुमो से कहता है कि कम्युनिकेशन टोकन का इस्तेमाल मत करना, हम दोनों एक साथ मिलके इससे लड़ते हैं और इसे मार देते हैं, फिर जो भी रिवॉर्ड होगा उसे बांट लेंगे। लेकिन चुमो अपने मन के अंदर सोचता है कि वो बी का छत्ता सिर्फ और सिर्फ मेरा है। लेकिन वो जायंट बीस्ट जैसे ही वहां पे आता है तो वो दूसरे क्लासमेट के ऊपर हमला करके उसे मार देता है। चोमो इस बात से गुस्सा हो जाता है और वो अपनी लाइटनिंग का इस्तेमाल करते हुए जाइंट बीस्ट के ऊपर अटैक करने को आगे बढ़ता है। चुमो अपने मन में सोचता है कि इसकी ताकत मुझसे कई गुना ज्यादा है, इसीलिए मैं कभी भी इसे ताकत के मामले में हरा नहीं सकता हूँ। इसीलिए मुझे अपनी लाइटनिंग का इस्तेमाल करना होगा और इसके कमजोर अंगों के ऊपर हमला करना होगा, जैसे कि इसका सर। इसके बाद चुमो एक जंप मारता है और उड़ते हुए जाके उस जाइंट बीस्ट के हाथ के अंदर अपना चाकू घुसा देता है और चाकू के जरिए उसकी पूरी बॉडी के अंदर अपनी इलेक्ट्रिसिटी डालने लगता है, जिससे वो बीस्ट काफी ज्यादा दर्द में चिल्लाने लगता है। लेकिन चुमो ने ये गलती कर दी थी, उस दर्द और शौक की वजह से वो बीस्ट अब बजर्क स्टेट में चला गया था, यानी कि गुस्से में पागल हो गया था। जिसके बाद वो बीस्ट अपने दाहिने हाथ का इस्तेमाल करते हुए चुमो के ऊपर हमला करता है। क्योंकि चुमो हवा में था इसीलिए वो उसे डॉज नहीं कर सकता था, इसीलिए उस पंजे की डायरेक्ट हिट चुमो को लगती है और चुमो जमीन में जाके गिरता है। चुमो अपने मन में सोचता है बजर्क में जाने की वजह से इसकी ताकत और अटैक पावर दोनों ही बढ़ गई है, लेकिन मेरी अटैक पावर वो लिमिटेड है, इसीलिए मैं अटैक पावर से नहीं जीत सकता हूँ। और अगर ऐसा ही चलता रहा तो मेरा स्टेमिना भी जल्द ही खत्म हो जाएगा और मैं यहीं पे मारा जाऊंगा। तभी वो जायंट बीस्ट चुमो के ऊपर अपने पैर से अटैक करता है, लेकिन चुमो फिर भी अपनी एबिलिटी का इस्तेमाल करके जल्दी से वहां से हट जाता है। जिसके बाद चुमो एक नया प्लान सोचता है, जिसके अंदर वो सबसे पहले जायंट बीस्ट के अटैक के बीच में एक अड़ंगन डालेगा, जिसके बाद वो अपनी लाइटनिंग का इस्तेमाल करके उसके पास जाएगा और उसकी आंखों के ऊपर हमला करेगा। जिसके बाद चुमो सबसे पहले जायंट बीस्ट के ऊपर अपनी लाइटनिंग से आंखों पे अटैक करता है, जिससे वो बीस्ट अपनी आंखों के ऊपर हाथ रख लेता है। चुमो इसी बात का फायदा उठाता है और जल्दी से जाके उस जायंट बीस्ट के पंजे यानी कि पैर के ऊपर हमला कर देता है, जिससे वो बीस्ट काफी जोरों से चिल्लाने लगता है। लेकिन चुमो उस पंजे के अंदर अपनी लाइटनिंग भी डालने लगता है, जिससे वो बीस्ट और भी ज्यादा गुस्सा हो जाता है और वो अपने पैर के ऊपर ही हमला कर देता है, जिससे चुमो की पसलियां टूट जाती हैं और उसके मुंह के अंदर से काफी खून बाहर निकलता है और चुमो अब तक पूरी तरीके से घायल हो गया था। चुमो मरते हुए अपने मन में सोचता है कि बस ये बॉडी इतना ही कर सकती थी, सब कुछ खत्म हुआ। लेकिन तभी कुछ धक्का सा होता है और चुमो कहता है कि नहीं, मैं ऐसा नहीं होने दे सकता हूँ। और तभी उसकी बॉडी के अंदर जो मेरिडियंस टूट गई थी और हड्डियां टूट गई थी वो सभी फिर से जुड़ना शुरू हो जाती हैं। चुमो को समझ में आ जाता है कि जो ब्लड अभी उसने पिया था बिना Hording system की मदद से वो अब पूरी तरीके से कंज्यूम हो गया है और एब्जॉर्ब होने लगा है। इसी वजह से चुमो की बॉडी फिर से रिकवर होना शुरू हो गई है और चुमो अपने मन में सोचता है कि अब मैं शायद इस बैटल के तख्ते को पलट सकता हूँ। जिसके बाद वो बीस्ट फिर से चुमो के ऊपर अपने पंजे से अटैक करता है, लेकिन चुमो उस अटैक को इस बार डॉज करता है और उड़ते हुए ऊपर चला जाता है और ऊपर से ही उस बीस्ट के सर के ऊपर अपने लाइटनिंग पंच के साथ अटैक करता है। चुमो का ये वाला पंच इतना शक्तिशाली था कि वो बीस्ट आकर नीचे गिरता है और चुमो ने उसके सर के अंदर छेद कर दिया था।
जिसी की वजह से वो बीस्ट वहीं पे मारा जाता है और चुमो इस बैटल को जीत जाता है। बीस्ट को मारने के बाद चुमो कहता है कि अगर मेरे पास बीस्ट का ब्लड ना होता तो फिर मेरा खेल यहीं पे खत्म होता। इसके बाद चुमो नीचे उतर आता है और कहता है कि स्पीड काफी ज्यादा मायने रखती है। अगर मेरे पास विंड एट्रीब्यूट होता जिससे मैं अपनी वीकनेस को बराबर कर पाता तो मेरी कॉम्बैट एबिलिटी अलग ही ऊंचाइयों पे चली जाएगी। लेकिन अचानक से चुमो को एक भयंकर ऑरा महसूस होता है और हम लोग देखते हैं कि जाओकी उसकी तरफ उड़ते हुए आ रहा था और जाओकी अचानक से चुमो के सामने आ जाता है, जिससे चुमो को लगता है कि जाओकी उड़ते हुए ना आकर बल्कि टेलीपोर्ट किया हो। चुमो अपने मन में सोचता है कि जाओकी के पास विंड एट्रीब्यूट है, आगे तुम लोग समझ गए होंगे। चुमो उस मरे हुए क्लासमेट से कहता है कि मुझे काफी दूर से कुछ तो महसूस हुआ था, लेकिन जब मैं यहाँ पे आया तो पता चला कि तुम्हारा सामना इस जायंट बीस्ट के साथ हो गया था। ऐसा लगता है कि तुम इसके साथ फाइट कर रहे थे, लेकिन आखिर में तुम दोनों ही मारे गए। तुम सच में लकी हो ही गए थे, लेकिन तुम्हारी किस्मत खराब थी। जिसके बाद जाओकी उस बीस्ट के ऊपर चढ़ जाता है और उससे कहता है कि अब ये बीस्ट मेरा हुआ और चुमो मैं तुम्हें ढूंढ रहा था, लेकिन मेरी मुलाकात अब तुमसे हो ही गई है, तो तुम्हारा खेल यहीं पे खत्म होगा और मैं तुम्हें मार दूंगा। जाओकी चुमो को बताता है कि वो चुमो की मौत को किस तरह से दिखाएगा। जाओकी चुमो को बताता है कि तुमने एक अपने क्लासमेट के ऊपर हमला किया जब वो एक बीस्ट के साथ लड़ाई कर रहा था, और जब वो कमजोर हो गया तब तुमने उसके ऊपर स्नीक अटैक किया और उसे मार दिया। क्यों, अच्छी कहानी है ना? और जब मैंने तुम्हें इस तरह की घटिया हरकत करते हुए देखा तब मैं गुस्सा हो गया और मैंने तुम्हें मार दिया। क्यों बताओ, कहानी में ट्विस्ट कैसा लगा? जाओकी चुमो से कहता है कि मुझे तुमसे कोई भी जलन या फिर नफरत नहीं करता हूँ, लेकिन ये दुख की बात है कि तुम्हारी फियांसी चेन जीवी है और यही चीज तुम्हारी किस्मत और बदकिस्मती कि तुम कमजोर हो। चुमो जाओकी से कहता है कि तुम्हारी बात सही है, तुम बिल्कुल सही हो। जाओकी कहता है कि तुमने अभी क्या कहा, अब ये मत कहना कि तुम डर के मारे रो रहे हो और तुम अपनी जिंदगी की मुझसे भीख मांगोगे। चुमो कहता है कि तुम बिल्कुल सही हो, लेकिन तुमने मेरे कहने को गलत समझ लिया है। बेशक मैं ये कहता हूँ कि हम दोनों के बीच में कोई भी दुश्मनी नहीं है, लेकिन तुम्हारी ये बात गलत है। लेकिन चेनजीवी मेरी फियांसे है। और चुमो उसके ऊपर हमला करते हुए कहता है इसीलिए मैं तुम्हें नर्क भेज दूंगा। इसके बाद चुमो अपनी लाइटनिंग एट्रीब्यूट के साथ जाओकी के ऊपर हमला करता है। जाओकी उसके अटैक को डॉज तो कर लेता है, लेकिन वो काफी हैरान हो गया था और वो चुमो से कहता है कि साले तूने अभी तक इस बात को छुपा के रखा था कि तेरे पास लाइटनिंग एट्रीब्यूट है और तू ऑर्डिनरी होने का नाटक कर रहा था। लेकिन चुमो जितनी भी बार जाओकी के ऊपर हमला करता तो जाओकी वहां से हट जाता, क्योंकि जाओकी के पास विंड एट्रीब्यूट था। लेकिन जाओकी उसे कहता है कि चलो छोड़ो, अब तुम्हारी मौत तुम्हारे सामने आने वाली है। जिसके बाद जाओकी चुमो के ऊपर अपनी विंड शॉट से अटैक करता है। चुमो समझ जाता है कि वो बिल्कुल भी उसे डॉज नहीं कर पाएगा और उन दोनों के अटैक आपस में टकराते हैं, जिससे वहां पे एक तगड़ा धमाका होता है। जाओकी हैरान होकर कहता है कि कमाल की बात है कि इसने मेरे अटैक को ब्लॉक कर लिया और मैं अपनी ब्लेड के साथ इसके ऊपर डायरेक्ट हमला नहीं कर सकता हूँ। जिसके बाद जाओकी वहां से इधर उधर डॉज करने लगता है और भागने लगता है। जाओकी चुमो से कहता है कि तुमने मेरी स्पेक्टर ब्लेड को डिस्ट्रॉय कर दिया और तुम अपनी मार्शल डिसाइपल की पीक स्टेज पे हो, ऐसा हो ही नहीं सकता है कि तुम कोई कचड़े हो।
ऐसा हो ही नहीं सकता कि तुम कल्टीवेट कर ही ना सकते हो। चुमो जाओकी से कहता है कि तुमने जो देखा है वो शायद सच ना हो, लेकिन क्या तुम इस मूव से डॉज कर सकते हो? और हम लोग देखते हैं कि चुमो ने अपनी लाइटनिंग का इस्तेमाल करके वहाँ पे छोटी छोटी बॉल्स बना ली थी। चुमो अपने मन में सोचता है कि मैंने स्पेशल ट्रेनिंग की थी ताकि मैं अपने लाइटनिंग एट्रीब्यूट को और भी ज्यादा अच्छे से कंट्रोल कर सकूं, लेकिन अब इसका इस्तेमाल करने का समय आ चुका है। मेरा lightning attribute martial disciple peak stage पे है। फिर हम लोग देखते हैं कि चुमो अपने लाइटनिंग बॉल को कंट्रोल करता रहता है और उनके साथ वो जाओकी के ऊपर हमले करते रहता है और जाओकी अपनी जान बचा के इधर उधर भागते रहता है। जाओकी भागते हुए चुमो से कहता है कि इससे क्या फर्क पड़ता है कि तुम्हारा कॉम्बैट मार्शल डिसाइपल की पीक स्टेज पे है, लेकिन मेरे पास विंड एट्रीब्यूट है और तुम मुझे छू नहीं सकते हो। इसके बाद जाओकी अचानक से चुमो के पास चला जाता है और उसके ऊपर अपनी ब्लेड से अटैक करते हुए कहता है, लेकिन मैं तो तुम्हें मार सकता हूँ, जिससे चुमो के गाल के ऊपर एक गहरा कट लग जाता है और जाओकी इसी तरह से चुमो के ऊपर लगातार अटैक करते हुए कहता है कि यही हम दोनों के बीच का गैप है। चुमो भी उन अटैक्स को ब्लॉक करते हुए कहता है कि ये बिल्कुल सही है, हाई पावर अटैक का क्या ही फायदा है अगर मैं उसे छू ही नहीं सकता हूँ। इसकी स्पीड काफी ज्यादा है और भले ही ये मुझे छोटी छोटी चोटें दे रहा है, लेकिन इसके बावजूद मैं जल्द ही मारा जाऊंगा। चुमो अपने मन में सोचता है कि जाओकी की सिर्फ स्पीड ही नहीं ज्यादा है, बल्कि जाओकी आम लोगों से ज्यादा बेहतर भी है और इसके पास विंड टैलेंट है जो कि मुझे चाहिए। चुमो अपने मन में सोचता है कि जाओकी मुझे मारना चाहता है तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है कि इसकी स्पीड कितनी ज्यादा है, ये तो आएगा मेरे पास ही ना, इसीलिए मुझे बस इसकी मूवमेंट को ट्रेस करना है और उनका पता लगाना है। जिसके बाद चुमो अपना पूरा ध्यान लगाता है और जाओकी की हर एक पोजीशन के ऊपर नजर रखने लगता है। चुमो इतना अपना ज्यादा फोकस बढ़ा लेता है कि वो जाओकी के जंप करने से लेके उसके लैंड करने तक की पोजीशन को अच्छे से भाप लेता है। जिसके बाद चुमो अपनी लाइटनिंग का इस्तेमाल करके एक धनुष बाण बनाता है और उसको उस तरफ छोड़ देता है जहाँ पे जाओकी अपीयर होने वाला था। चुमो की प्रिडिक्शन बिल्कुल सही थी और वो एरो जाके डायरेक्ट जाओकी के सीने के ऊपर लगता है और जाओकी की सिट्टी पिट्टी गुल हो जाती है। चुमो अपने मन में सोचता है कि मैंने बिल्कुल सही प्रिडिक्ट किया, अगर ये सही ना जाता तो मुसीबत खड़ी हो सकती थी। जाओकी कहता है कि ऐसा कैसे हो सकता है कि मैं तुम जैसे कचड़े के हाथों हार सकता हूँ। जिसके बाद चुमो चाकू लेके जाओकी की तरफ आगे बढ़ने लगता है। जाओकी उसे कहता है कि चुमो बस तू इंतजार कर, जब मैं वापस लौटूंगा। लेकिन जाओकी चुमो के चेहरे को देख के समझ जाता है कि चुमो उसे मारने वाला है। जाओकी चुमो से कहता है कि अगर तू मुझे यहीं पे मार देगा तो मेरे फादर जो कि मार्शल आर्टिस्ट की पीक पे हैं वो तुझे जिंदा नहीं छोड़ेंगे। लेकिन चुमो जरा सा भी नहीं डरता है। तो फिर जाओकी उसे कहता है कि मेरे पास कुछ है जो मैं तुम्हें देना चाहता हूँ, बस मुझे मारना मत। लेकिन चुमो उसे घूरते हुए कहता है कि चुप कर। जिसके बाद चुमो उसका गला काट के जाओकी का खेल वहीं पे खत्म कर देता है। सिस्टम चुमो से पूछता है कि वो ऑब्जेक्ट को कलेक्ट करना चाहता है, जिसके लिए चुमो इजाजत दे देता है। जिसके बाद चुमो जाओकी के विंड एट्रीब्यूट को चुरा लेता है और कहता है कि तुम्हारा एट्रीब्यूट अब मेरा हुआ। जिसके बाद चुमो जब विंड एट्रीब्यूट को बिल्कुल सही तरीके से एब्जॉर्ब कर लेता है तब वो अपनी आंखें खोलता है और उसकी स्पीड अब हवा जितनी हो चुकी थी।
और चुमो हवा में बातें करने लगता है। चुमो कहता है, मुझे तो ऐसा लग रहा है जैसे कि मैं हवा के साथ जुड़ चुका हूँ और मेरी स्पीड पहले से तीन गुना ज़्यादा बढ़ गई है और यहाँ तक कि मेरी एजिलिटी यानी कि फुर्ती भी पहले से कई गुना ज़्यादा बढ़ गई है। जैसा कि मुझे पता था, विंड एट्रीब्यूट सच में कमाल का है और शक्तिशाली है। इसके बाद चुमो जौकी की बॉडी से और भी ज़्यादा चीज़ें कलेक्ट करते हुए सोचता है कि पता नहीं मैं इसकी बॉडी से क्या क्या कलेक्ट कर सकता हूँ। सिस्टम चुमो को जौकी की बॉडी से निकाल के बोन्स मार्शल स्किल और विंड पियर्सिंग ब्लेड नाम की स्किल देता है, जिससे चुमो को समझ में आ जाता है कि Hording system न कि सिर्फ अपोनेंट का एट्रीब्यूट चुराता है, बल्कि उसने लाइफ टाइम में जितनी भी स्किल सीखी होंगी उन सभी की जानकारी भी चुरा लेता है। चुमो हंसते हुए कहता है कि Hording system सच में कमाल का है, लेकिन चलो सबसे पहले बोन्स लेवल की स्किल को सीखते हैं। इसके बाद चुमो उस स्किल को अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेता है, तो उसके अंदर सौकी ने जितनी भी चीजों को सीखा था वो सारी स्किल्स चुमो सीखने लगता है, बस उनको अपने अंदर एब्जॉर्ब करके ही। चुमो को पता चलता है कि विंड पियर्सिंग ब्लेड के तीन लेवल होते हैं। पहले लेवल पे आप उसे लाइट के साथ कवर करके ब्लेड बना सकते हैं और तीसरे लेवल पे कल्टीवेट करके आप उस ब्लेड को सॉलिड ब्लेड लाइट बना सकते हैं। चुमो अपने मन के अंदर सोचता है जाओकी की तलवार चमक रही थी, यानी कि वो बस अपने पहले लेवल पे था, लेकिन इसके बावजूद उसकी स्वॉर्ड स्किल काफी कमाल की थी और खतरनाक भी। इसलिए अगर मैं इसे तीसरे लेवल तक कल्टीवेट कर लेता हूँ तो ये सच में कमाल की स्किल बन जाएगी और तीसरे लेवल पे जाने के बाद मैं कम से कम तीन मीटर तक इसे इस्तेमाल कर सकता हूँ। तभी सिस्टम चुमो को बताता है जाओकी के पास कोई स्पेशल आइटम भी है और वो चुमो से पूछता है क्या तुम्हें कलेक्ट करना है। इस पे चुमो कहता है बेशक मुझे वो चाहिए। इसके बाद सिस्टम उसे भी निकाल लेता है और चुमो को पता चलता है कि वो स्पेशल आइटम कोई ट्रेजर मैप है। सिस्टम मैप के ऊपर एक जगह को लोकेट करके बताता है कि वहाँ पे अर्थ ड्रैगन की एक गुफा है, जिससे चुमो समझ जाता है कि वहाँ पे दस हजार साल पुराना स्पिरिट एसेंस छुपा हुआ है और ऐसा कहा जाता है कि ये किसी हेवनली ट्रेजर से कम नहीं है, जिसको एक बार इस्तेमाल करने के बाद फिजिकल टैलेंट कई गुना ज्यादा बढ़ जाता है। जिससे चुमो फैसला करता है कि अगली जगह उसे वहीं पे जाना है, लेकिन चुमो अपने मन के अंदर ये सोचता है कि मैंने जाओकी को मार दिया है और जाओकी के पीछे उसकी पूरी फैमिली है, इसीलिए मैं किसी को भी पता लगने नहीं दे सकता हूँ कि मैंने जाओकी को मार दिया है। चुमो अपने मन के अंदर सोचता है लेकिन अगर मैं किसी को पता ही ना लगने दूं कि मैंने इसे मारा है और अगर इसकी डेड बॉडी ही ना मिले तो फिर किसी को क्या ही पता चलेगा, इसीलिए सबसे पहले मैं किसी एक अच्छी जगह को ढूंढूंगा और इसे यहीं पे ठिकाने लगा दूंगा, जिसके बाद मैं उस बी के शहद को लेने के लिए जाऊंगा। फिर हम लोग उसी रात चुमो को देखते हैं जिसने स्पिरिट बी के छत्ते को ढूंढ लिया था और वो वहाँ पे खड़ा होके उस शहद को इकट्ठा कर रहा था। चुमो कहता है कि ये छत्ता काफी बड़ा है, लेकिन इसके बावजूद बॉटल सिर्फ आधी ही भरी है। जिसके बाद चुमो अपने हाइड आउट के पास फिर से वापस आ जाता है और इतने दिनों में चुमो ने इतना सारा सामान इकट्ठा किया था।
और चुमो इस बात से काफी हैरान था कि जाओकी के पास सिर्फ एक छोटा सा बैग और ब्लेड के अलावा कुछ भी नहीं था। जिसके बाद चुमो जब उस बैग को उठाता है तब उसे ऐसा फील होता है कि ये बैग किसी बीस्ट की त्वचा से बना हुआ है। लेकिन जब चुमो ने आज जाओकी को देखा था तब उसके पास कुछ भी नहीं था, ना ही उसके पास ब्लेड थी और ना ही ये बैग था। इसीलिए चुमो ये सोचता है कि उसके पास ये सब कुछ आया कहाँ से। इसके बाद चुमो जब उस बैग को खोलता है तब उसके अंदर से काफी ज्यादा सामान बाहर निकलता है, जिससे चुमो समझ जाता है कि ये बैग एक स्टोरेज बैग था, बिल्कुल स्टोरेज रिंग की तरह। जिससे चुमो समझ जाता है कि ऐसा बैग सिर्फ जाओकी के पास ही हो सकता है, क्योंकि जाओ फैमिली ही इस तरह के बैग को अफोर्ड कर सकती है, कोई नॉर्मल मार्शल आर्टिस्ट इसे अफोर्ड ही नहीं कर सकता है। चुमो को पता चलता है कि बैग के अंदर 6000 से ज्यादा युआन स्टोन है जो कि लो ग्रेड के हैं और 12 खून की बोतलें हैं जो कि बीस्ट की हैं। और हमें बताया जाता है कि युआन स्टोन एक ऐसे स्टोन होते हैं जिनके अंदर युआन एनर्जी स्टोर होती है और इनका मार्शल आर्टिस्ट इस्तेमाल करते हैं और ये बिल्कुल ब्लैक मार्केट में करेंसी की तरह से काम करती है। जिसके बाद चुमो अपने सामान को भी उस बैग के अंदर रख लेता है। जिसके बाद चुमो स्प्रिट भी के शहद को भी पी लेता है, जिसको पीने के बाद उसे बिल्कुल अच्छा लगता है और ये बीस्ट के खून के पीने के बिल्कुल अल्ट्रा था। इसमें ना ही चुमो को बिल्कुल दर्द होता है और ना ही कोई दिक्कत होती है, बल्कि उसे ऐसा महसूस होता है जैसे उसकी बॉडी के अंदर गर्मी फैल गई हो और छोटी छोटी गुदगुदी हो रही हो। और जब चुमो अपनी आंखें खोलता है तब उसे महसूस होता है कि उसने जितना भी ब्लड पिया था वो सभी एब्जॉर्ब हो गया है, जिसको एब्जॉर्ब होने में तीन चार दिन लगते हैं, वो बस कुछ ही घंटों में एब्जॉर्ब हो गया था। इसीलिए चुमो कहता है कि अगर मेरे पास स्पिरिट पी का शहद अगर लगातार मात्रा में मिलता रहा तो मैं बिना किसी दिक्कत के बहुत सारे खून को एब्जॉर्ब कर सकता हूँ। तो फिर अब चलो अर्थ ड्रैगन की गुफा में चलते हैं और वहाँ पे चल के देखते हैं कि मैं वहाँ पे खुद को कितना अपग्रेड कर सकता हूँ। जिसी के साथ ही ये एपिसोड यहीं पे खत्म होता है। तो दोस्तों ये एपिसोड आपको कैसा लगा comment करके ज़रूर बताना।